दोस्तो जैपूनिया चैनल में आपका स्वागत है राजिस्तान सरकार के मानिन्य मुख्य मंत्री महुदे ने भी कहा है अधिकारीगन अपने यूवा सायथियों को जो भी लोग है उनको मोटीवेट करे ताकि लोक डॉवन में वो निरास ना हो उसी सिल्सिले में हमने भी ये कलास्ष दूरू किया ताकि आप लोगों को मोटीवेशन मिले परेणा मिले आज हम अपनी आरेस की क्लास में या सिविल सरीसेज की क्लास में दक्षिन अमरीका महादीब की नदिया और घास के मेदान हम पढ़ेंगे सबसे पहले हम नदियों को पढ़ेंगे यह आपकी जीरो डिगरी विशुवर्थ रेखा जो अमने पिसली क्लास में पढ़ी थी पूमध्या रेखा या विशुवर्थ रेखा और यह आपकी हो गई मकर रेखा दक्सिन अमरीका मादीब की जब हम नदिया शुरू करते हैं दोस्तों तो सबसे पहले जो नदी आती है आप लोगों के सभी के ध्यान में आती है वो नदी तो सबसे पहली नदी है वो आपके इस वाग में जिसको हम अमेजन नदी के नाम से जानते हैं यहां पर हमने देश पड़ा था पेरू इस देश से एनडीज प्रवतमाला से यह निकलती है, यहां पर हमने एनडीज प्रवतमाला पड़ी थी लास्ट जो अमेरी क्लास के उसमें तो पेरु देश से अमेजन नदी निकलती है और इसका अधिक तर भाग जो है वो आपके ब्राजील देश में है विश्वत रेखा के पास इसका मुवाना है और ये आपके अट्लांटिक मासागर जो है उसमें गिरती है अमेजन नदी के बारे में कुछ फैक्ट हम पढ़ेंगे सबसे पहले इसकी बारे में एक सामानिय परीचे में आप लोगों को बता दूँ दोस्तो जैसा कि हम पढ़ते आएं कि संसार की सबसे लंबी नदी जो है वो आपके नील नदी है जो अफ्रिका माधीप में है और नील नदी की लंबाई लगबग 6670 किलोमेटर है और यह जो आपके अमेजन नदी है ऐसा माना जाता है कि इसकी जो लंबाई है वो आपके 6470 किलोमेटर यानि लगबग 6500 किलोमेटर के आज़ पास इसकी टोटल लेंथ है नील के बाद संसार की दूसरी सबसे लंबी अगर कोई नदी है तो वो आपके अमेजन नदी आती है यानि कि नील नदी संसार की सबसे लंबी नदी है और दूसरे नंबर पर आपके अमेजन नदी आती है तो अमेजन की जो विशेष्टा हुई दुनिया की दूसरी सबसे लंबी नदी दक्षिन अमेरिका महादीप में पच्चिम से पूरो की तरफ ये बैटी है दूसरी जो विशेष्ट है वो आपके इस नदी का अपवा या जिसको अपन आइतन कहते हैं या हम इसको जल ग्रेंड शेत्र कहते हैं रिवर केच्मेंट एरिया अपवा वोल्यूम जल ग्रेंड शेत्र इस दरश्टी कोण से यानि नदी कितना पानी डोती है या उसका रिवर केच्मेंट एरिया कितना बड़ा यानि कहां कहां से नदी में आके पानी गिरता है साहिक नदियों के द्वारा वो नदी का आपके रिवर केच्मेंट एरिया कहलाता है वोल्यूम यानि पानी की मात्रा कितनी है उस दरश्टी कोण से दुनिया की सबसे बड़ी नदी आपके अमेजन है लंबाई में दूसरे नमर पे अपवा, आयतन और जल गरेंड शेत्र में हमें ये ध्यान रखना है कि अमेजन नदी है, वो दुनिया की सबसे बड़ी नदी है सबसे बड़ा अपवा तंत्र है इस मादीब का लगबग 40% सत्या उससे ज्यादा भाग में ये नदी और उसकी साइक नदिया बहती है तो ये चीज इसके बारे में ध्यान रखनी है अपवा की दृष्टी से दूसरी सबसे बड़ी नदी अफरीका में हम पढ़ेंगे जिसको हम कांगो या जाइरे नदी कहते हैं तो अमेजन नदी की पहले दो विशेष्टा ये इसकी लेंथ अमे ध्यान रखनी है कहीं पर 6450 किलोमेटर भी मिलता है आपके लिखा हुआ कहीं पर 6600 भी मिलता है और अभी हाली में दक्षिन अमरीका की भूगरो वेता उन्होंने दावा किया था कि अमेजन दुनिया की सबसे लंबी नदी है लेकिन वो अभी तक परमानित तत्या नहीं है तो अमें ये ध्यान रखना है कि लगबग 6550 किलोमेटर इसकी लंबई है तो ये चीज़े आपको ध्यान रखनी है अमेजन को अमेजोनास भी कहते हैं आपके ये जो नदी ये जो अपवातंत्र है आपके इसकी कहीं साइक नदिया है जिनके बारे में हम यहां देखेंगे ये जो पहला भाग है आपके इसकी साइक नदियों में यह आपका बाया तट्वा और यह जो नीचे वाला भाग है वो आपका दाइना भाग हुआ दाइना तट्वा यह जो भाग है आपके ए इसका नाम है उक्याली उक्यावली यह जो बी है आपके बी का नाम है आपके पुरूस यह जो सी है इसका नाम है मडीरा मडीरा अमेजन की सबसे लंबी सायक नदी है लगबग और इवन भारतिकी जो सबसे लंबी नदी है, जैसे आपके सिंदू है, ब्रह्म पुतर है या भारतिके अंदर बेहने वाली सबसे लंबी नदी है, गंगा है, उनसे भी इसकी लेंद जो है वो ज्यादा है, अमेजन किसा एक नदी की, D पे जो है आपके तापाजोश है तो आपके ये जो भाग है दाइना भाग उसमें ये च्यार मुक्ये नदिया है उक्यावली, पुरूश, मडीरा और तापाजोश और ये जो बाया तट है आपके इसमें ये जापुरा और दूसरी आपकी ये जो नदी है इसका नाम है निग्रो यानि बाए तट से दो मुख्य नदीया गिरती है जापुरा और निग्रो तथा दाइने तट से आपके ये चार मुख्य नदीया गिरती है तो ये इसका river का catchment area हुआ जिसमें साहिक नदियों का पानी भी आपके गिरता है उसको हम नदी का catchment या जल गरन शेतर आपके कहते हैं अब इस नदी की बात करते हम और ही निको नाम का वेक्तिता जिसने इस नदी की सबसे पहले खोज की थी इसको आमेज जोनास का था तो आमेज जोनास ही यह आपके अमेजन बन गया है निग्रो नदी का जो तट्टिय भाग है आपका यह यहां पर नगर इस्तित है और इस नगर का नाम है मनाउश मनोश या मनाउश तो इसको हमें ध्यान रखना है कि मनाउश यहां पर है यह जो नदी है इसका यह भाग जहाँ पर नदी समुनर में गिरती अट्लांटिक मासागर में तो अमेजन नदी जो है दोस्तो डेल्टा नहीं बनाती बल्कि यह estuary एस्ट्यूरी का अर्थ हुआ ज्वार नद्मुक। तो इस तरह से जो आकरती मिल बनती आपके त्रिबुजाकार उसको हम ठेल्टा कहते हैं ऐसी चापाकार आकरती में आपके डेल्टा कहलाती है और इसमें नदी का मिठा पानी भरा रहता है जबकि एस्चूरी जो होती है वह एक अलग चीज होती है जहां पर नदी सीधे या त को हम एस्चुरी या जवार नदमु कहते हैं जैसे बारत में नरमदा तापती या पच्छिमी घाट की जो भी नदिया है मांडवी जुवारी गोवा की सरवती करनाटक में ये सारी नदिया सीधी अरब सागर में गिरती है और वो पच्छिमी घाट से गिरती है उनकी डाल कम नहीं होती तो वो आपके सारी कि सारी एस्चुरी या जवार नदमु कह बनाती है नरमदा और तापी क्योंकि ब्रंस गाटी से बहती है तो वो भी आपके एस्चुरी का निर्मान करती है तो यह चीज हमें यहां ध्यान रखनी है तो अमेजन नदी भी आपके एस्चुरी ज्वारनत्मुक का निर्मान करती है इस नदी का जो ये मुवाना है यहां पर दो दीप है एक का नाम है माराजू नदीदीप और दूसरा है आपके बनावल नदीदीप रिवर आइलेंड जो नदियों के मद्य है या तो नदी के द्वारा अपरदन करने से कोई भाग दीप रूप ले लेता है या कहीं बार ऐसा होता कि नदी मिट्टी जमा करते हैं जैसे दीपों का निर्मान होता जैसे गंगा शागर दीप है न्यू मूरे दीप है अपने या जो बाद में अपरदित हो के गायब हो गया भार्त बंगलादेश के बीच विवादित था तो उस तर शेतरफल की दृष्टी से दुनिया का सबसे बड़ा नदी दीप नहीं है दुनिया का सबसे बड़ा शेतरफल की दृष्टी से अगर नदी दीप है तो बनावल है आप इसको डूंडेगे तो पचास नंबर पे मिलेगा दीपों में यानि ओवर ओल जो दीप है उसमें इस आपका माजूली है और माजूली को जन सिंग्या ज्यादा होने के गारण असम सरकार ने जिले का दर्जा भी दिया है और वो वर्ड हेरिटेज लिस्ट में भी सामिल है जो यूनिस को आपके प्राकर्तिक दरोहर सूची जो जारी करती है उसमें वो भी सामिल है तो यहां पर है नदिय दीपों का निर्मान करती है जिसमें बनावल और मारा जो नदी दीप आता है मोरा जो या मारा जो बोलते हैं आपके तो यह तो इस नदी के अपवा की बात हुई कि यह नदी कहां से निकलती है तो एंडीज में पेरू देश में एंडीज प्रवतमाला से निकलती आती है तो मुक्य दारा के साब से दो ही देश हुए आपके विश्वत रेखा इसके उत्तर में गुजरती है मुवाना जो है वो विश्वत रेखा पर है आयतन के साब से सबसे बड़ी नदी है आयतन ज्यादा होने का कारण है कि यह नदी जीरो से लेके 10 डिगरी के बीच में बैती है जिसको हम विश्वत रेखिये निम्न वायुदाब शेत्र कहते है यह विश्वत रेखिये वर्षावन यह पाए जाते है यानि कि यहां पर वर्षा की मात्रा जो है वो 200 सेंटिमेटर या उससे अधिक होती है यानि यहां वर्षा की मात्रा ज्यादा होती है जो मुवाना है वो लगवक्त आपके 40 किलो मीटर से भी तोड़ा मुवाना इस नदी का जहां पर ये एस्चूरी बनाती है तो ये आपके इसकी सामाइन ये विसेश्ता हुई हमने पड़ी अमेजन नदी का बहाव अब अमेजन नदी की जो दूसरी विसेश्ते हैं जिनके ल स्थिति की इकोसिस्टम या जैव विवी ड़ा के लिए जानी जाती है बायो डायरसिटी या जैव विवी ड़ा के लिए जानी जाती है अपके अ-च वैसकी हम बात करें पारिस्तिते की हम बात करें दोश्तों तो यह जो Amazon 1 है वर्षावन जिसको कहते हैं इस नदी में जो आपके forest मिलते हैं उनको Amazon rainforest या Amazon वर्षावन कहते हैं वर्षावन का यह तात्प्री होगा कि जहां 200 cm से अधिक ओसत वर्षा होती है वो आपके forest जो है वो rainforest कहलाते हैं तो इस Amazon वाले में जो आपके forest मिलते हैं उनको हम Amazon rainforest कहते हैं दुनिया में हम यह मानते हैं पढ़ते हैं जानते हैं कि सबसे ज्यादा घनेवन सघन वनस्पति जो dense vegetation है वो आपके इस भाग में मिलती है तो दुनिया के सबसे सघन या most dense vegetation in the world जो है वो आपके Amazon rainforest है तो पहली विसेश था इसकी यह हुई कहते हैं कि दुनिया की 20% oxygen की supply यह Amazon के वर्षावन करते हैं यानि इतना इनका मैत्रपुनिस्तान है इसलिए इनको संसार के फेवडे या lungs of the world भी कहते हैं यह किसन आरेस फ्रिलिम्स में पूचा भी गया कि lungs of the world कौन से है तो दुनिया के फेवडे जो है वो आपके Amazon वर्षावन है फिर यहां कहीं परकार की जेव विवीदता है बोटेनिस्ट जो है वो कहते हैं कि यहां 180 टाइप की plant species पाई जाती है और जन्तों के भी खूब सारी परजातिया पाई जाती है जैसे पादप परजातियों कि हम यहां बात करें तो यहां redwood मिलता है लाल लकडी जो है जिसको ब्रासिलिया कहते है इसी ब्रासिलिया के नाम पर ही इस देश का नाम जो है वो आपके ब्राजील और राजधानी को ब्रासील Vegas कहा जाता है तो एक तो आपके Redwood हुआ दूसरा यहां पे आपके Moniac Works मिलता है जिससे टेपियाक निकाला जाता है इस तरहे की vegetation है कशावा निकाला जाता इससे जो खाने के काम आता आपके तो मेनियाग, टेपियाग, कसावा के लिए भी यह जानी जाती है, फिर आपके यहाँ पर वालसा लकडी मिलती है, जो संसार की का जाता है कि सबसे हलकी लकडीों में से एक है, बाकि सिल्वर वूड वगेरा ऐसी पादप स्पीसिज यहाँ पर पाई जाती है, जो यह वन है, जो वरक्स है वो आपके यहाँ मिलते हैं, तो नीचे आपके गना अंदेरा, ऐसी सी मक्षी, जो जिसका कहते है कि काटने से इंसान की मर्ट्यू तक हो जाती है, ऐसे ही आपके मक्षिया यहाँ पर पाई जाती है, जन्तू पर जाती हो में आपके यहाँ पर खूब सारी ची हैं, केंडोर पक्सी जो है इस दक्सिन अमेरिका मादीप में मिलता है, नौर्थ अमेरिका में भी मिलता है, वो आपके लगबग एंडीज पे है, लेकिन इस अमेजन में जो पाई जाते हैं, वो आपके जिन में अनाकोंडा मुखियत है, आपके सामिल है, फिर यहाँ कहीं परजातिया पाई जाती है, वेंपायर बेट, जो आपके खून चूचने वाला चमगादड, वो भी आपके इसी अमेजन रेनफोरेस्ट में एक मिलने वाली स्पेसी है, तो इस तरह से हम यहाँ देखते हैं, इसी तरह एक बड़ा इस्तनपाई तापीर नाम का जानव भी आपके अमेजन रेनफोरेस्ट में मिलता है, तो अमेजन रेनफोरेस्ट में तापीर वार, Toe, Anakonda हुआ, इस तरह से आपके जन्तू या पक्षियों की परजातिया भी इस भाग में देखी जाती है, तो यह आपको ध्यान रखना है, फिर इस भाग में आपके जन्जात इसी तरह जो बेट है वेंपाइर बेट वो भी खून पीने वाला खून पीने वाले लोग अदिकतर यहां रहते हैं यह ध्यान रखना में तो आपके यह चीज़े है फिर आर्मीनी को एक जन्तु है वो भी इसी बाग में मिलता है तो यह आपके अमेजन की जो जियव किस देश में मिलती है तो आपके मेडागास करोगा जो इनमा शागर का सबसे बड़ा दीप है अफ्रीका के पास और अगर पर्टिकुलर एरिया की बात करे तो वह आपका यह अमेजन रेंफोरेस्ट है दोजार उनीस में यहां पर अगनिकांड हुआ जिसकी वज़े से क्योंकि मैंने बताया कि 20% oxygen की supply यह अमेजन रेंफोरेस्ट करते हैं तो दोस्तों यहां पर जो चीज़ें अमेजन के बारे में हमें ध्यान रखनी है कि एक तो अमेजन का अपवातंतर फिर यहां का ecosystem वह अमें पढ़ना है ecosystem क्या है कौन सी बायो डाइवर्शिटी जीव और पादप पर जाती है कौन कौन सी यहां पर मिलती है तो यह आपका पहला जो टोपिक हुआ वह अमारा हुआ Amazon फिर आपके दूसरे जो नदिया है इसके बाद वो हम दूसरी नदिया पढ़ेंगे Amazon के बाद जो मुख्य अपवातंतर है इस महादीप में दोस्तों वो आपके आता फिर पराना परागवे और Amazon के दक्षिन में जो अपवातंतर है उसका नाम है आपके टोकेंटिस यानि पहली जो आपकी नदिया है वो Amazon और इसकी ये साइक नदिया जो है वो हमने पढ़ी दूसरा जो में तोपिक आएगा आपके या दूसरी मुख्य अपवातंतर आएगा पहला आपका हो गया Amazon और शेकेंट जो है वो आपका इस भाग से शुरू होती है नदि Amazon के दक्षिन में इस नदि का नाम है टोकांटिस नदि टोकांटिस नदि जो है आपके वो यहाँ पर इसका अलग मुवाना है ये भी एस्चुरी बनाती है और मुक्यत है ब्राजील में बैती है इस टोकांटिस नदि के तट पर जो नगर है उसका नाम है आपके बेलेम या इसको बोलते हैं पारो नगर बेलेम जो है आपका वो यहाँ पर वर्षा वाला शेत्र माना जाता है बेलेम जो है वो रबड के लिए परसिद ब्राजील में रबड अमेजन वर्शावन में भी मिलते हैं और यहां पर भी मिलते हैं तो यह जो पारो नगर है वो आपके एक रबड का निर्या तक बंदरगा है और यहां पर रबड की जो किस्म है उसका नाम ही पारो है इसलिए इसको पारो नगर कहते हैं तो टोकांटिस नदी के ऊपर बेले मुआ यहां पर यह भी एस्चुरी बनाती है और अट्लांटिक महासागर में गिरती है तो हमें यहां पारो यह ध्यान रखना है पारो एक तो बुटान में अंतरा इस्ट अवाई अड़ा है जो भारत ने निर्मान करवाया जिसका एक पा यह पारो रबड़ की किस्म और एक पारो आपका भुटान तो दूसरा जो नदी अप्वातंतर है वह आपका हुआ टोकांटिस पहला जो है वह आपके हुआ अमेजन फिर इसके बाद टीसरी जो नदी आती है जो अप्वातंतर आता है उसको हम बोलते हैं पराना परागवे ये जो भाग है दोस्तो ये इस तरह का जो भाग है यहाँ पर ये एस्चुरी है कटा हुआ तट है और इस एस्चुरी का नाम है रियोडी लापलाटा लापलाटा की खाड़ी भी कहते हैं इसको रियोडी लापलाटा ये जो रियोडी लापलाटा है यह जो भाग है आपका जिससे आपन पढ़ते हैं कि संसार का सबसे बड़ा डेल्टा तो आपकी ध्यान में आता है कि सुनरवन डेल्टा है जो भारत वैं बांगलादेश में फेला हुआ है इसी तरह अगर संसार की सबसे बड़ी एस्चूरी पूछी जाए या आपके जोहार नदम कौन सा है तो आपका आंसर होगा रियोडी लापलाटा या लापलाटा की खाड़ी जो अमेजन का सुरी अटलंटिक का एक भाग है तो लापलाटा सबसे बड़ी एस्चूरी है इस लापलाटा में यहां से आपके पहले नदी आती है पराणा नदी जिसको अल्टो पराणा कहते है और इसकी जो सायक नदी है वो आपके परागवे यानि यह तो परागवे देश है उससे बहती है इसलिए इसका नाम परागवे है और यह आपकी होगी पराणा नदी मुख्य जो भाग है वो आपके कहला था है पराना या अल्टो पराना कहते हैं ये जो अल्टो पराना है ये ब्राजिल के उच्ज भूमी जो आईलेंड पठार है जो मिनस गेराश शेतर है तो वहां से ये निकलती है और ये पराना नदी जो है आपके परागवे वे ब्राजिल की सेमा बनाती है पहला यह ध्यान रखना है किस की सीमा बनाती है परागवे देश और ब्राजिल परागवे की सीमा अर्जेंटिना से बनाती है और ब्राजिल वे अर्जेंटिना की सीमा बनाती है यानि कि परागवे की सीमा तो दोनों से होगी ब्राजिल और अर्जेंटिना से और ब्राजील और अर्जेंटीना की सीमा भी बनाती है ये इसके बारे में मेत्वपूर्ण चीज है पहली जो सीमा है ब्राजील और प्रागवे देश की वहाँ पर इस पराना नदी पर हमें ध्यान रखना है मेत्वपूर्ण चीज इस्तित है जिसका नाम है इग्याजू जल परपात अगर आपको पुछा जाए तो वो आपके है इग्याजु जल परपात जो परागवे और ब्राजिल की सीमा पर है दुनिया का दूसरा सबसे चोड़ा जल परपात नियागरा नहीं है जैसा कि अदिक तरह पड़ लेते हैं वो है आपका विक्टोरिया जो जैंबेजी उस पर मेत्वपुन चीज है वो है आपका इत्यापू बांध तो यह तो हुआ जल परपात और यह हुआ आपका बांध इस महादीप का सबसे बड़ा जल विद्यूत केंद्र जो है वो आपका इत्यापू है एक परियाटन केंद्र भी है और यह अपने निर्मान के लिए जाना जाता है इतने अच्छे से इसका निर्मान किया गया है कि यहाँ देखने के लिए परियाटक जाते है इस बांध को तो इत्यापू जो है वो आपके अर्जेंटीना वे ब्राजील की सीमा पर इस महादीप का सबसे बड़ा जल विद्यूत केंद्र है फिर इसमें आप पतरी भाग में उरुगवे देश है और उरुगवे की जो राजदानी है आप लोगों ने पड़ी है मॉन्टे वीडियो उरुगवे को इस डक्षिन अमरीका मादीप का स्यूजरलेंड भी कहते हैं और यह यहां के जो प्रेशिडेंट है वो अपने साधकी के लिए जाने जाते हैं तो मॉन्टे वीडियो जो है वो रियोडी लापलाटा के नॉर्दन पॉइंट पे है यह और बी जो है इसका दक्षिनी बिंदू यहां पर आपके अर्जेंटिना की राजदानिया आप सभी जानते हैं ब्यूनश आइरिश यानि लापलाटा की खाड़ी पे दो राजदानिया होगी मॉन्टे वीडियो और व्यूनश आइरिस तो यह भी हमें ध्यान रखनी है फिर इस लापलाटा की खाड़ी में एक अलग से नदी उरुगवे देश से बैती है और गिरती है उस नदी का नाम आपके उरुगवे नदी है इसी तरह ब्राजिल में एक साव फ्रांसिस्को नदी भी बैती है जो अट्लांटिक मास आगर में गिरती है तो यह है तो यह यहां की कुछ मेत्वण नदिया अपवातंतर है यानि कि यहां पर हमने अमेजन पड़ी दूसरे पर टोकांटीस पड़ी फिर आपके साव फ्रांसिसको नदी फिर आपके यहां पर होगी पराना और प्रागवे नदी यह होगी आपकी उरुगवे सबसे बड़ी एश्चूरी होगी रियोडी लापलाटा पराना नदी की जो मेत्वण विसेशता ही है इगिया जुजल परपात और इतियापू बांध तो यह चीज़ें हमें पड़नी है फिर एक जो नदी है आपके इस बाग में वेनेजुएला देश्ट में और इस नदी का नाम आप लोगों को ध्यान है ध्यान नहीं है तो आज ध्यान कर लेते हम उसका नाम है औरी निको तो औरी निको नदी जो है दोस्तो वो आपके कौन से देश में हो गई वेनेजुएला देश में होई इस औरी निको की जो सा एक नदी है में तबुन चीज है हैं वो हमें ध्यान रखनी है पहले यह ध्यान रखना जो औरी निको नदी है वो आपके नोका गम ये नदी पेडल्स रिवर नाम से भी जानी जाती है और इसको जल परपात की भूमी भी कहते हैं लेंड ओफ वाटरफॉल और निको को इस औरी निको की जो साइक नदी है आपके उस साइक नदी का नाम है केरोनी केरोनी कोरोना नहीं है ध्यान रखना केरोनी है और केरोनी की जो साइक नदी है आपके उसका नाम है चुरूल चुरूल जो नदी है ये दोस्तों बहुती ज़्यादा महत्वपून है इस चुरूल नदी पर दुनिया का सबसे उंचा जल परपाथ, जिसका नाम है एंजल जल परपाथ तो एंजल परपाथ जो है, वो आपके कौन्ची नदी पर हुआ तो चुरूल नदी पर हुआ, इसकी जो उंचा ही है, 979 मीटर है दुनिया का सबसे उंचा जल परपाथ अगर जरने की बात करे तो वो आपका एंजिल है दूसरे नंबर पे जो है वो टुगेला है दक्षिन अफरिका में लेकिन सबसे उंचा ये है यानि यहां लगबग एक किलो मीटर उंचा ही से पानी गिरता है इस तरह से हमने इस मादीप की अपवात नतरवा नदी सिस्टम के बारे में जाना और ये नदिया आपके इंपोर्टेंट है इवन आजकल सेकंड ग्रेट की परिक्सा में भी पूछने लग गए कि हमेजन की साहिक नदिया कौन सी है यहां तक आपके इन एक्जाम में भी आते तो आरेस यूपीएसी में तो यह चीजे में तो है ही तो हमें यह सारी चीज ध्यान रखने हैं फिर इसके बाद दूसरा जो टोपिक है वो है हमारा घास के मैदान दक्सिन अमरीका महादीप में घास के मैदान कौन-कौन से ग्रास लेंग घास के मैदान का दोज़्ट तो यहां तात्परिया है पहले हम इसको जान ले कि लगबग तीन मिटर उची घास होती है यानि कि लगबग जिराफ की गरदन दिखाई देती है जो सवाना गास होती है उनकी उंचा ही इतनी ज़्यदा होती है यह जो grassland है गास के मेदान है दो परकार के होते हैं मुक्यत है एक तो आपके गरम भागों में है जिनको अपन ऊशन कहते हैं या उनसे सलंगन जो भाग होते हैं सब ट्रोपिकल या उपोशन कहलाते हैं तो यह आपके लगबग 0 से 10 डिग्री और ये आपके 10 से लेके 40 डिग्री के बीच में मिलते हैं फिर जो दूसरे होते हैं आपके वो तेंपरेट या सीतोष्ण buttgrassland या खास के मैदान टेंपरेट grassland कहलाते हैं यह आपके लगबग 40 से लेके programa साथेच साथ स स्थ डिग्री के अक्संसों के मध्य मिलते हैं तो ओष्ण तो आपके 0 से 10 डिग्री हो गए यह आपके लगबग हो गए 10 से 40 डिग्री और 40 से 6.5 डिग्री में सीतोष्ण मिलते हैं 6.5 से 90 का बीच का जो भाग है वो आरक्तिक वह अंटारक्तिका सर्किल कहला था जाएं आपके गास नहीं के बराबर वनस्वती मिलती है तो यह हमें ध्यान रखना है कि ग्रास लेंड के मुक्यत है दो परकार हुए एक आपका उष्ण या उपोष्ण और दूसरा आपके हो गया शीतोष्ण अब हम इस माधीब की बात करें तो यहां पर भी आपके ग्रास लेंड मिलते हैं जिनको हम यहां देखेंगे तो सबसे पहले घास के मेदानों में हमें ध्यान रखना है यहां हम नौर्थ से साउथ की तरफ चलेंगे तो सबसे पहले आपके है वेनेजुएला देश में हैं उनको हम लानोस या लानोज कहते हैं जिनकी लोकेशन आपके यह है तो यह लानोज और यह देश हमने एंडिज प्रवतमाला में पढ़ा था कि यह जो भाग है यह आपका जो देश है वो वेनेजुएला देश है तो लानोज जो घास के मेदान है वो आपका मुक्यत है उश्न कटी बन दिया है दस डिगरी के आसपास पहले हुए है यह इसलिए हम इनको ओशन कटी बन दिया गास के मेदान कहते हैं तो पहले जो गास के मेदान हुए वो आपके लानोज हुए दूसरे जो है वो विश्वत रेखा के पास मिलते हैं आपके लानोज जो है वो आपके 5 डिगरी से उपर है यानि 10 डिगरी के आसपास है तो यह सवाना तुल्या या सवाना जैसे घास के मेदान कहलाते है जो अफरिका में सवाना मिलते हैं आपके 5 डिग्री से 20 डिग्री उत्तरी अक्सांस या दक्षिनी अक्सांस के मद्य है तो वैसे जो घास के मेदान है यहाँ पर जो है वो आपके लानोज है इसलिए इनको सवाना टाइप ग्रास लेंड भी कहते हैं तो यह उसीन कती बन दिय है यह उपोष्ण भाग हुआ यानि की 10 डिग्री तक है इसलिए उस्वाज में भी आता है दूसरे जो है वो आपके सेलवा कहलाते हैं वहां पर आपके सेलवा मिलते हैं यह जंगली रबड का घर भी कहलाते हैं और यहां रबड मिलता है आपके रबड की खेती प्राकतिक रूप से होती है और ब्राजील जो है वो आपके दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा रबड उत्पादक देश है जैसे हम पढ़ते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा जो रबड उत्वाद एक देश है वो थाइलेंड, दूसरे पर इंडुनेशिया है, तीसरे पर मलेशिया है, चोथे पर भारत है, और पांचवे पर अगर आपके आता है तो वो ब्राजील देश आता है, तो ब्राजील का से उसका नाम है कमपा या कैमपोश, तो कमपा या कैमपोश जो है, वो आपके ब्राजीलियन पठार पर मिलते हैं, तो यहां पर जो वनस्पति है, वो यह गास है, इसकी थोड़ी उंचाई कम है, यह सुस्क भाग है जबकि यह वर्षा वाला भाग है, यह आपका सवाना जैस उपोशन गास के मैदान या सवाना तुल्य गास के मैदान कहलते हैं, जैसे यह आपके सवाना तुल्य वैसे यह आपके सवाना तुल्य यानि उपोशन गास के मैदानों में आपके तीसरे नमबर पर अगर कोई चीज आती है, तो वो आपके कमपास है, इन में जो कमपास ग रूप में प्रियोग में आती है, इसलिए इसको येर्वा चाय के नाम से भी जानते हैं, तो ये ध्यान रखना है, इनको आपके कमपास को मुक्यत है, जो भाग है, इनको पेंटाना भी कहते हैं, यानि कमपास गास के मेदान का एक नाम जो है, वो आपके क्या है? पेंटाना. तो पेंटाना भी कहते हैं येरवा जो है वो वनस्पति है जिसका प्रियोग चाई के रूप में होता है और ये ब्राजील के ब्राजीलियन पठारिवाग में मिलते हैं तो केंपोस के बारे में हमें ये द्यार तक ना है ये जो केंपोस है इसके आसपास यहां पर सुस्क जाडिया मिलती है जिनको कटिंगा कहते है कटिंगा सुस्क जाडियों को कहते है कटंगा अलग है वो अफरिका में अंगोला देश में पठार है और ये आपके कटिंगा जाडिया, सुस्क जाडिया जो इस campus के आसपास मिलती है, तो ये अमें ध्यान रखना है, तीसरे नमबर पे जो है, वो ये, इसका जो मुक्यत अविस्तार है, campus का, वो आपके ब्राजील में भी है, अधिक तरविस्तार, और थोड़ा बहुत भाग इस जो ली है, इसका नाम है, ग्रान चाको, या चाको का मेदान, ये जो चाको का मेदान है, ये तीन देशों में है, यहाँ पे आपका बोलिविया हो गया, दूसरा आपका, परागवे हो गया, ये वाला भाग, और दक्षिन में आपका हो गया, अर्जेंटिन, यानि तीन देशों में इसका विस्तार मिलता है, चाको के मेदान का, या ग्रान चाको, इसमें आपके एक वनस्पति मिलती है, जैसे वहाँ ये रवा मिलती है, आपके, हमने पढ़ा था कि कंपा में येर्वा मिलती है, जो चाई की रूप में परसीद है, तो यहाँ पर माटे मिलती है, और प्रागवे की परसीद चाई, माटे चाई है, कभी कबार आरेस में ये भी पूछा गया है, जैसे मोका कोफी पूछा गया है, यमन में मिलती है, इसी त आपके Grand Chaco या Chaco का परशित मेदान, तो चोथे नमबर पे जो घास का मेदान हुआ वो यह, यहां पे Andies है, तो यह Andies के पूर्वी डाल पर कुछ वनस्पती मिलती है, जो इस Grand Chaco मेदान में भी देखी जाती है, जिसको Montana कहते हैं, तो वो Montana 1 जो है, वो आपके इस Chaco मेदान वा इसका नाम है Pampa या Pampas, यानि जो E है हो हमारा हो गया Pampa, S silent रहता है, यह Pampas नहीं है, इसको Pampa बोलते हैं, Pampa का मेदान, तो यह जो दोस्तों, यह उपोष्ण, यह उपोष्ण, यह उपोष्ण भाग और यह मुख्यत है उष्ण, घास के मेदान, जबकि यह जो भाग है, 40 ड गजन में हैं, तो यह पampas, जो है मुख्यता है आपके हो गया कैसा Grassland. शीटोष्ण घास का मेदान, तो यह आपका सीटोष्ण घास का मेदान होगा, शीटोष्ण घास के मेदान, की जो खास बात है और वहम्हां ध्यान रखना है, वह 2 कारणों से जाने जाते हैं, एक तो या तो वहां गेऊं की खेती होगी या फिर वहां भेड पालन होगा उन के लिए तो भेड जो दक्षिनी गोलार्द की भेड है वो हम सभी जानते हैं मेरीनों है जैसे हमारे यहां चोकला है वो राजस्तान की मेरीनों कहलाती है तो दक्षिनी गोलार्द की जो मुख्य भेड ह वो मेरी नो भेड है आपके वो मेरी नो भेड यहाँ पर भी मिलती है अर्जेंटिना में भी डक्षिन अफ्रीका में भी न्यूजिलेंड में भी मिलती है और ऑस्ट्रेलिया में भी मिलती है लेकिन पंपाज में मुक्यत है गेउं की खेती होती है यहाँ पर जो मिटी मिलती ह इस पंपा में उसका नाम है चर्नोजम ये भी आरेस प्रिलिम्स में पूचा गया है चर्नोजम मिटिया तो चर्नोजम जो मिटिया होती है वो मुक्यात है यूमस से बनती है वनस्पतियों से बनती है और क्योंकि यहां गास का मैदान है वनस्पतिया है तो वनस्पतियों के करने से काला रंग हो जाता है सबसे उपजव मिट्यों में से एक है ये ये काले रंग की मिट्टी है काले रंग की मिट्टी एक तो बैसाल्ट लावा से मिलती है जो बारत में अंपटती है दक्कन लावा पठार में मिलती है एक आपके जो है चरनोज्म ये भी काले रंग की हो दक्षिनी गोलार्द में सबसे ज्यादा गेउं का सबसे बड़ा उत्पादक देश अर्जेंटी नहीं है और यह अर्जेंटीना का हरदय कहला था है पंपा को हार्ट ओफ अर्जेंटीना कहते हैं इसके आसपास यह जो भाग है यह अर्ध चंद्राकार पेटी है जहां गेउ अर्जेंटीना का जो हरदय है वो आपके कहलाता है पंपाज हाट ओफ अर्जेंटीना हुआ पंपा तो यह जो हमने पड़े घास के मेदान उत्तर से लेके डक्षन की तरफ तो यह अमें द्यान रखने हैं इस महादीप के हमारे लिए महत्वपूने तो दोस्तों दक्षिन अमरीका महादीप में हमने सबसे पहले नदिया पढ़ी अपवातंतर जोप था वो पढ़ा रेनेज सिस्टम शेकिंड नमबर पर हमने पढ़े ग्रास लेंड कौन-कौन से है उनके टाइप्स उनकी बेसिक जो फीचर्स थी वो हमने पढ़ी ये जो चीजे हैं ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूने परिक्सा में आपको ध्यान रखना है विश्व भूगोल में हमें यही चीजे पढ़नी है इसके अतरिक्त हम इतियास की क्लासेज भी आज सुरू करेंगे आप अभी ये क्लास देखोगे इसके बाद गांधी जी पे आपके क्लास आयोजित होगी पहली जो क्लास होगी गांधी जी पे आप जैद पूनिया इस चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब करो शेयर करो जुड़े रहिए दोस्तो धन्यावाद